machhar ki chaturai. जंगल में एक शेर था। वह बड़ा ही निर्दयी था। जंगल के सभी जानवर उससे बहुत परेशान थे। वह जिसे चाहता उसे ही मारकर खा जाता। उसके मन में जरा भी दया नहीं थी। एक दिन सभी जानवरों ने गुपचुप एक सभा की। सभी सोच रहे थे इस अत्याचारी शेर से कैसे छुटकारा पाया जाए, पर कोई रास्ता नहीं निकला। तभी एक कोने में आवाज आई, बिन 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 बिन। जानवरों ने घूमकर देखा, एक मच्छर भिन भिन करके कह रहा था, आप लोग निश्चिंत हो जाइए, शेर को मैं सबक सिखाऊंगा। सब लोग हंसने लगे। भला जरा सा मच्छर शेर के आगे कहाँ टिकेगा। पर मच्छर ने फिर जोर देकर कहा, आप लोग अपने अपने घर जाइए, अगर एक सप्ताह के अंदर शेर जंगल छोड़कर ना भाग गया तो मेरा नाम भी भिन भिन मच्छर नहीं। एक दिन शेर एक पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। मच्छर शेर के नज़दीक गया और उसके कान में भिन भिन करने लगा। शेर को गुस्सा आ गया। उसने एक पंजा मारा तो मच्छर तो फुर्ती से उड़ गई, पंजा शेर के अपने ही कान पे लगा। वह बड़ी देर तक बिलबिलाता रहा। अब मच्छर कभी उसकी गर्दन पर बैठता तो कभी उसकी पीठ पर, कभी फिर से कान में भिन भिन करने लगता। शेर ने पंजे मार मार कर अपना ही शरीर लहूलुहान कर लिया, लेकिन जरा सा मच्छर काबू ना आया। शेर इतना परेशान हुआ कि वह तीसरे दिन ही भाग खड़ा हुआ। अगले दिन मच्छर ने सभी जानवरों को यह समाचार दिया। लोमड़ी हंसते हुए बोली, अरे वारे भिन भिन मच्छर, तुमने सात दिन के लिए कहा था, पर तीन दिन में ही मैदान जीत लिया। सभी जानवरों ने खूब नाच कर और तालियां बजाकर भिन भिन मच्छर की जीत पर खुशी प्रकट की। हमने क्या सीखा इस स्टोरी से? किसी को छोटा या कम मत समझो।